किसने लाया है जेन बनियों ने फिलाया है ऐसा कहने वाले बद दिमाग अनूप मंडल के लोगों के लोगों के लिए यह कवीता रखना क्या प्रयास किया है तुम लोगों ने जेन समाज को कोई मजाक समझा है जेन जाती वो जाती है जो एक चीटी तक के मर जाने पर उपवा जो एक अहिंसक जाती को हत्यारा गोशित करने में लगे हैं सुनिएगा सारवाधिक टेक्स को भरते हैं भामाशाह कभी नहीं डरते हैं सेना के सब हत्यारों को धन दे कर पूरा करते हैं जग मात्र भूमी पे संकट था हमने वसुधा का घान किया मेवाडी शान बढ़ाने को भामाशाह बन कर दान किया जीवदया के रक्षक हम नहीं कभी बिबल का प्रयोग किया अरे राष्टन दिया आवाज हमे हमने अभिननदन सोप दिया तुम चीज हो क्या दो कोडी की ओकात नहीं है भोकने की हम निकल पड़े हैं लाखों में हिम्मत कर ले ना रोकने की हिम्मत कर ले ना रोकने की तो कलम रुपीस ताकत से हतियार दागने निकली हूँ मैं जेन धर्म की बेटी हूँ इंसाफ मांगने निकली हूँ एक संदेश जेन समाज को देना चाहती हूँ हम अहिंसक हैं मगर हम कायर या नपुसंक नहीं है हमेशा अपने बच्चों को शास्त्र के साथ शस्त्र की भी शिक्षा देना सीख लीजिए ताकि हमारे घरों में अगर इस तरह के अराजक्तत्व हमला बोल दे तो हम जबाब देने के लिए हमेशा तयार खड़े रहें तब पंक्तिया रखना चाहती हूँ तुमने हमारे जेन साथू संतों की हत्या कर दी सिर्फ यह सोचके कि इनके आने से बरसात नहीं होती सुखा पड़ जाता है तो सुन बेवकुफ तुने अगर जेन आगम या जेन दर्शन पड़ा होता तो तेरी यह बुद्धी ठीकाने आजाती सुनना क्या होता है जेन साथू जो त्यागी है वेरागी है जो निश कलंक सनमारगी है जिन्हें मोह नहीं इस दुनिया का जिने प्रीत प्रभु से लागी है जिनका इतिहास है बरसों का वसुदेव कुटुम्व कभाव रहा जहां राष्ट वाद नस नस में हो से जगडा ना दंगा करते ना घाली की भाशा बोले हर जाती का यहां पर स्वागत है हमने वेरागे के पट खोले अहिसक है ना पुसंक नहीं हमें कायर नहीं समझ लेना गर छेड़ोगे तो दिखला देंगे सापों के फणों को कुचल देना तो उन संतों की हत्या का हिसाब मांगने निकली हूँ मैं जेन धर्म की पेटी हूँ इसाफ मांगने निकली हूँ और तुमने कहा कि हमने कोरोना फिलाया इस कोरोना काल में जेन जाती ने कई स्थानक अपने आइसोलेशन सेंटर में तबदिल कर दिये थे साहाब हमने तन, मन, धन से सदा सहयोग दिया और तुमने कहा कि कोरोना हमने पेलाया अरे कोरोना कभी कोई जाती और मजहब नहीं देखता है महामारी कभी भी कोई जाती और संप्रदाय और मजहब नहीं देखती सुनिएगा महा मा हमारे भी भाई मरे थे हमारे भी बंदू मरे थे महा मारी ने सपने चीने कई जेनों के अपने चीने सेकडो लाशे धेर पड़ी चितकारे रोई मून खड़ी आप दाना जाती देखे ना मजभब ना इमान धरम ये कुदरत का एक कहर है जो करता ही नहीं अपनों पे रहम ओ बद दिमाक के जाहिलो क्यों भेड़ चाल में चलते हो जिस बात का कोई अर्थ नहीं फर जीबातों पर लड़ते हो लड़ना है तो सीमा पे लड़ो क्यों देश को मेरे पाट रहे अरे भारत मा के बेटों को क्यों जातिवाद में बाट रहे ये राष्ट विरोधी ताकत है इन काना कोई धरम है इन देश त्रोही हत्यारों को फांसी की सजादों तो कम है और सहाब अंतिम पंक्तिया रखना चाहती हूँ कि जो लोग बोलते हैं कि बनिये कायर है इस बात की गलत फिमी को अपने दिमाग से निकाल देना तब पंक्तिया रखने का प्रयास करती हूँ जेलों में शूर वीर पेदा हुए है तभी चंद्र गुप्त मोरित जैसे राजाओं ने सिर जुका लिया मैं किसी जाति का महिमा मंडन नहीं कर रही हूँ अनूप मंडल के लोगों तुमें सावधान और सतर्क कर रही हूँ हमारे परिवार पेवार करोगे तो चुप बेटने वाले हम नहीं है हमारे चोई स्थिर्थांकरपी शत्रियत है हमारे पोरुशुत्व को मतलब कारना हमारे पोरुश को मतलब कारना हम शास्त्र उठाने वाले है हम शास्त्र उठाने वाले है हम शास्त्र उठाना आता है हम कर्म से वेश भले ही है हम धर्म बचाना आता है तुम हमें काटने निकलोगे हमने भी चूडिया ना पहनी गर परिवार पे आई तो तेरी नसल मिटाना आता है मोधी जी थोड़ा त्यान धरो इन की फंडिंग करता है कौन ये अखंड भारत को तोड रहे सताधारी क्यों हुए मोन अनूप मंडल वालो सुनलो खुली चुनोती देती हूँ आजानाव जेल समाज की ये बेटी खुली चुनोती देती है उकात है तो सुनने का साहस रखना अनूप मंडल वालो सुनलो नफुरत को गर फेलाओगे अहिंसावादी को मुपेजो हिंसा का दाग लगाओगे गर हम आंदोलन पे उतरे तो गर गर छिपते जाओगे अरे हम सचे हिंदुस तानी है हमें हर जाती में पाओगे सत्य का खुला तराजु है तेरा तरक मापने निकली हूँ मैं जेन धर्म की बेटी हूँ इंसाफ मांगने निकली हूँ जय हिंद बन्ने मात्रम झाल